Welcome करता हूं गाइस मेरा यूट्यूब चैनल में। और आज हम सीखेंगे कि जब आपका Channel Monetize हो जाता है तो आपको कुछ गलतियां नहीं करनी होती। कि जैसे कुछ लोगों का Channel Monetize हो जाता है तो वो कुछ ऐसी गलतियां करते हैं जिनकी वजह से आपका चैनल डीमोनेटाइजेशन हो सकता है। ये भी हो सकता है कि आपका चैनल सस्पेंड हो जाए, तो आपको वो गलतियां नहीं करनी है। आज हम इस वीडियो में सीखेंगे, कुछ ऐसे टिप्स मैं आपको बताऊंगा जिससे आप जान सकोगे कि कैसे आप अपनी वीडियो पर हमेशा के लिए Monetize, monetization ऑन रख सकते हो। और वो गलतियां आपने नहीं करनी है जो लोग करते हैं और उनका चैनल डीमोनेटाइज, डीमोनेटाइजेशन हो जाता है या फिर उनका चैनल परमानेंट स्टॉप हो जाता है। ठीक है गाइज, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो मैं यूट्यूब पर लेकर आता हूँ यूट्यूब से रिलेटेड। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं हर एक एक कमेंट का रिप्लाई करता हूँ। आप मुझे Instagram पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो, आप डायरेक्ट डीएम कर सकते हो। आपका कोई भी क्वेश्चन हो आप मुझे डीएम कीजिए और मैं आपके डीएम का हर एक डीएम का रिप्लाई करता हूँ। ठीक है गाइस, तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो गाइस पॉइंट नंबर वन होता है कि जैसे कुछ लोग होते हैं कि उन्होंने अपना Channel Monetize हुआ उनका, तो वो कई लोगों को क्वेश्चन मुझसे उन्होंने पुट किया कि अगर हम सारी वीडियो डिलीट कर दें तो क्या हमारा Channel Monetize रहेगा, या हम उस वीडियो को डिलीट कर दें जिस पे सबसे ज़्यादा व्यू है या सबसे ज़्यादा वॉच टाइम हमारे पास आया हुआ है, क्या अब Monetize रहेगा। तो गाइज़ ऐसे केसेस में क्या होता है कि कई बार क्या होता है कि आपका जो चैनल है वो डीमोनेटाइजेशन हो जाता है, पर कई ऐसे केसेस भी आए हैं सामने कि उन्होंने अपनी सारी वीडियो डिलीट कर दिए हैं, प्राइवेट कर दिए हैं, तो क्या हुआ है कि उनका चैनल डीमोन-, डीमोनेटाइजेशन नहीं हुआ। तो आपको ये गलती नहीं करनी है कि जिस पे आपके सबसे ज़्यादा व्यू आ रखे हैं या सबसे ज़्यादा आपका वॉच टाइम आया हुआ है, तो आपने उस वीडियो को कभी भी डिलीट नहीं करना और ना ही आपने कभी उन वीडियो को प्राइवेट करना है, ना कभी अनलिस्टेड करना है। तो आपकी वीडियो जैसे चल रही है आपको चलते रहने, चलते रहने देना है। पर अगर आपके किसी भी वीडियो पे अगर कोई कॉपीराइट क्लेम आ जाता है, कुछ आता है, आप उसे डिलीट कर सकते हो, डिलीट करके दोबारा अपलोड कर सकते हो। क्योंकि कॉपीराइट क्लेम में आपको बड़ी सी प्रॉब्लम आती है, क्योंकि उस वीडियो की जो इनकम होगी वो आप तक नहीं पहुंच पाएगी, वो उसी के पास जाएगी जिसका वो कॉपीराइट क्लेम होता है। ठीक है गाइस, तो आपने क्या करना है कि आपने अपनी वीडियो पर को कभी भी डिलीट नहीं करना, गलती से भी भूल के डिलीट नहीं करना, क्योंकि कुछ लोग ऐसे कर देते हैं कि ठीक है जी हमारा Channel Monetize हो चुका है तो अब हमें इस वीडियो की ज़रूरत नहीं है, तो वो चेक के उसको डिलीट करते हैं। उससे क्या होता है, जब आप उस वीडियो को डिलीट करोगे या प्राइवेट करोगे, उसके जितने व्यू होंगे और जितना वॉच टाइम होगा वो सब चला जाएगा और जो आपका क्राइटेरिया होगा कि 1000 सब्सक्राइबर और 4000 वॉच टाइम का जो आपका होगा, तो वो आपका कंप्लीट नहीं हो पाएगा, क्योंकि यूट्यूब के अंदर जब आप उस वीडियो को डिलीट करोगे 24 से 48 घंटे लगते हैं, वो आपके उसके एनालिसिस के अंदर आप जब चेक करोगे तो वो आपका 4000 घंटे का वॉच टाइम नहीं हो पाएगा, तो आपका जो चैनल है वो डीमोनेटाइजेशन हो सकता है। तो आपने ये गलती कभी नहीं करनी है। अब हम बात करते हैं कि जब आपका Channel Monetize हो जाता है तो उसमें क्या होता है कि यूट्यूब आपको बोलता है कि आप काम कीजिए और अच्छी अर्निंग आप कमाइए। पर कुछ लोग क्या करते हैं कि जैसे उनका Channel Monetize हुआ तो वो क्या करते हैं, किसी की जैसे शो चल रहा है, कोई टीवी चल रहा है, टीवी पे कार्टून चल रहा है या कोई भी शो चल रहा है, वो क्या करेंगे, उसकी वीडियो बनाएंगे, वीडियो बना के अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर देते हैं। तो आपने ये गलती कभी भी नहीं करनी है, क्योंकि यूट्यूब जब आपको, जब आप ऐसा काम करते हो तो यूट्यूब समझता है कि आपने उस वीडियो पे कोई मेहनत ही नहीं की है, क्योंकि वो वीडियो चल रही है या वो कोई शो चल रहा है, आपने उसकी क्लिप ली, आपने वीडियो बनाई और वीडियो बना के अपने यूट्यूब पर अपलोड कर दी। तो जब आपके चैनल अंडर रिव्यू जाता है या आपकी एक वेरिफिकेशन जो भी होगी, तो यूट्यूब आपको पाएगा कि आपने उसकी जो कम्युनिटी गाइडलाइंस है उसको वायलेंट किया है, जिसके थ्रू आपको पनिशमेंट, पनिशमेंट मिल सकती है और आपका चैनल डीमोनेटाइजेशन हो सकता है। आपने कभी ऐसा नहीं करना। यूट्यूब ये कहता है कि आप अपना खुद की क्रिएटिविटी लेकर आइए, आप खुद मेहनत कीजिए, आप अपने आइडियाज़ को आगे कीजिए, उसमें आपका फेस होना चाहिए, आपकी आवाज़ होनी चाहिए। जब आप ऐसा करते हो तो आप monetization आपका डीएक्टिवेट नहीं होता। पर अगर आप, आप अगर किसी की भी क्लिप उठा के अपने चैनल पर डालते हो, या कोई टीवी पे शो चल रहा है आपने वीडियो बना दी, या आप कहीं बाहर घूमने गए हो वहाँ पे कोई प्रोग्राम चल रहा है तो आपने उसकी वीडियो क्लिप बना के आपने अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दी, तो यूट्यूब ये सोचेगा कि इसने तो कोई काम ही नहीं किया, इसने सिर्फ उसकी वीडियो को क्लिप, क्लिप बना के अपने चैनल पर डाल दिया है। तो इस कंडीशन में भी आपका चैनल डीमोनेटाइजेशन हो सकता है। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो मिसलीड, मिसलीड टाइटल होता है। उसमें क्या होता है कि यूट्यूब आपको बोलता है कि जो आप अपने thumbnail में लगाते हो वही चीज़ आपने यूट्यूब वीडियो में आपने बतानी है। अगर आप thumbnail में कुछ और लिख दो और वीडियो आपकी कुछ और हो तो वो आपको मिसलीडिंग आपके टाइटल के अंदर आता है। ठीक है, आपने एक ही टाइटल हर वीडियो पर नहीं लगाना है, आपने एक जैसा thumbnail हर वीडियो पर नहीं लगाना है। अगर आप ऐसा करते हो तो भी आपका चैनल डीमोनेटाइजेशन हो सकता है, क्योंकि यूट्यूब आपको बोलता है कि जब भी आप अपनी वीडियो बनाते हो उसका टाइटल अलग होना चाहिए, उसका जो thumbnail है थोड़ा आप डिफरेंस कर सकते हो, थोड़ा सा उसे चेंज करके आप डाल सकते हो। अगर आप एक फ़ोटो लगा रहे हो, एक अलग से फ़ोटो डाल बना के डाल सकते हो उस पर। तो आपने क्या करना है, thumbnail अलग लगाना है, आपने उसके कीवर्ड्स अलग होने चाहिए, उसमें आपका जो आपकी जो वीडियो है उसका जो टाइटल है वो अलग होना चाहिए। तो आपने ऐसा काम करना है, अगर आप यूट्यूब की किसी भी पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ अगर आप जाते हो तब भी आपका जो चैनल है वो डीमोनेटाइजेशन हो सकता है। कुछ लोग क्या होते हैं कि डिस्क्रिप्शन डालते हैं, डिस्क्रिप्शन के अंदर क्या टैग्स लगाते हैं, टैग्स उसमें क्या करते हैं, कोमा कर करके लगा देते हैं। आपने ऐसा नहीं करना। अगर आप टैग भी लगाना चाहते हो अगर डिस्क्रिप्शन के अंदर, तो उसमें आप Your Queries करके आप उसमें टैग लगा सकते हो। उसमें आपने कोमा नहीं लगाना, आपने जैसे एक पूरा लिखा कि यूट्यूब पर पैसे कैसे कमाएं, एंटर दबाइए, नेक्स्ट लाइन में आप फिर एक टैग लिखिए, फिर एंटर दबाइए, फिर नेक्स्ट लाइन में लगाइए। तो इससे क्या होता है कि आपका जो वीडियो का जो टैग होंगे वो आपके सर्चिंग में आते हैं और कोई यूट्यूब की जो गाइडेंस है वो वायलेंस नहीं होती, जिस वजह से आपका चैनल डीमोनेटाइजेशन भी नहीं होगा। तो आपने ये काम नहीं करने हैं। डीमोनेटाइजेशन होने का एक और मेन कारण होता है, जो बहुत से लोग ये गलतियां करते हैं, वो गलती आप लोगों ने नहीं करनी है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन से या अपने लैपटॉप पीसी से, जिसमें आपकी ईमेल आईडी, जिस ईमेल आईडी से आपका यूट्यूब चलता है, उस ईमेल आईडी से आपने अपनी वीडियो को कभी भी नहीं देखना है। चाहे आपके सब्सक्राइबर वन मिलियन हो, चाहे आपके सब्सक्राइबर सौ हो, तो आपने उसको कभी भी नहीं देखना है। क्योंकि जब आप अपनी वीडियो को अपने चैनल से देखते हो तो वो यूट्यूब की पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ होता है। और इस कंडीशन में अगर आपका चैनल रिव्यू में चला जाता है तो आपका जो monetization है वो डीमोनेटाइजेशन हो जाता है। तो आपने अपनी वीडियो कभी भी नहीं देखनी है। आप अपने फ्रेंड्स से बोलिए कि आप अपने आप अपने फ्रेंड्स आप अपने फ्रेंड्स से मोबाइल लीजिए, आप उनके फ़ोन से अपनी वीडियो देख सकते हो, पूरी पूरी वीडियो चला सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। पर जहां आपकी ईमेल आईडी आपकी लॉगिन है, जिस जिस ईमेल आईडी से आपका यूट्यूब अकाउंट चलता है, तो उस अकाउंट से अपने मोबाइल से आपने अपनी वीडियो को कभी नहीं देखना। अगर आप ऐसा करोगे तो आपका चैनल डीमोनेटाइज क्या, आपका चैनल सस्पेंड हो जाएगा और फिर वो आपको कभी नहीं मिलेगा। तो आपने ये गलती नहीं करनी है। एक बात और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब आप YouTube पर वीडियो बनाना स्टार्ट करते हो और आपका चैनल Monetize हो जाता है, तो monetization होने के बाद आपको एनालिसिस के अंदर और monetization के अंदर आपको एक ऑप्शन खुलेगा, खुलने को मिलता है जो एडसेंस होता है, वो भी आपको वेरीफाई करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप अपने एडसेंस को वेरीफाई नहीं करते हो तो इसके अंदर भी क्या होता है कि आपका जो चैनल है वो डीमोनेटाइजेशन हो जाता है। तो कई बारी क्या होता है कि वो आपका जो आ जाता है कि दस डॉलर अगर आपके बन गए हैं, उससे पहले भी आपको वो शो कर जाता है, या क्या होता है कई बार दस डॉलर बनने के बाद शो करता है। तो आपने वो चेक करता रहना है, पंद्रह से सोलह तारीख के बीच में आप देख सकते हो कि क्या वो आया है आपके पास ऑप्शन, उसमें एक्शन ऑप्शन लिखा होता है, तो वो भी आपने आपको वेरीफाई करना होता है। और कई बार क्या होता है कि आपका जो एडसेंस पिन होता है वो भी आपके एड्रेस पर भेजा जाता है। आप एक बार अप्लाई करते हो, नहीं पहुंचता है, दो बार करते हो, तीन बार, चार बार करते हो, तो वो भी आपको वेरीफाई करना ज़रूरी है। अगर आप वेरीफाई नहीं करते हो तो यूट्यूब को ये लगता है कि इस चैनल से रिलेटेड कोई इंसान है ही नहीं, तो क्या करता है वो, तब भी आपका जो चैनल है वो डीमोनेटाइजेशन हो सकता है। ठीक है गाइस, मैं उम्मीद करता हूँ गाइस आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। मैं ऐसी ही इन्फॉर्मेशन वीडियो यूट्यूब पर लेकर आता रहता हूँ। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, आप अपने सवाल मुझसे पूछ सकते हो या Instagram पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो, तो मैं आपके मैसेज का रिप्लाई ज़रूर करूँगा। Thank you guys, keep watching, keep supporting us.